नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's blog पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे पौधों के बारे में बात करने वाला हूँ जिन्हें अगर आप छोटे से छोटे गमलों में भी लगा कर रखते हैं तो वहाँ पर भी वो काफ़ी अच्छा ग्रो करते हैं। सबसे पहले इस लिस्ट में जिस पौधे का नाम मैं लूँगा वो है आपका वंडरिंग जू। वंडरिंग जू तो वैसे तो हर कहीं जहाँ कहीं भी आप लगा देंगे तो इतनी तेज़ ग्रो करता है कि शायद ही इतना फास्ट कोई पौधा ग्रो करता हो, लेकिन ये अगर छोटे-छोटे गमलों में भी लगाया जाता है तो वहाँ पर भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं और बहुत ही अच्छा ग्रो करते हैं। इस लिस्ट में जिस अगले पौधे का मैं नाम लूँगा वो है आपकी बोट लिली, जिसे रियो प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। अभी हाल में ही मैंने इसका पॉट चेंज किया है, थोड़ा शौक में है लेकिन अभी जो है थोड़ा ठीक ठाक स्थिति हो गई है। ये इसका ट्राई कलर है, मेरे पास इसके दो वैरायटीज और हैं। एक है आपका जिसके अंदर छोटे-छोटे पत्ते आते हैं, एक साइड में ग्रीन और एक साइड में पर्पल, और एक उसी की वैरायटी है जिसके पत्ते काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं। इस लिस्ट में जो अगला पौधा है वो है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट की मेरे पास दो वैरायटी हैं, एक ये ट्विस्टेड लीफ वाला है जो यहाँ पर रखे हुए हैं, और इसके अलावा मेरे पास एक ये वैरायटी है स्पाइडर प्लांट की। इनको भी अगर आप छोटे से छोटे गमलों में लगा कर रखते हैं तो वहाँ पर ये काफ़ी बढ़िया ग्रो करते हैं और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इस लिस्ट का जो अगला पौधा है वो है आपका मनी प्लांट। मनी प्लांट को भी अगर आप छोटे से छोटे गमलों के अंदर लगा कर रखते हैं तो वहाँ पर भी ये खूब बढ़िया ग्रो करता है, और अगर आप बड़े गमलों में लगाकर इस तरीके से जो है इनको मॉस स्टिक दे देते हैं तो वहाँ पर भी ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। अभी आप लोग को दिख रहा होगा मेरे जो मनी प्लांट की चार अलग-अलग वैरायटीज़ हैं, ये देखने में कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं। और मनी प्लांट ऐसा पौधा है जिसे अगर आप छोटे-छोटे गमलों में भी लगाते हैं तो वहाँ पर भी खूब बढ़िया ट्रेल करके ग्रो करता है। इस लिस्ट का अगला पौधा जो आप लोगों का है वो है पर्पल हार्ट का। मैं आप लोग को दिखा भी देता हूँ, बिल्कुल छोटे-छोटे गमलों के अंदर ये लगे हुए हैं और देखिए इतनी बढ़िया इनकी ग्रोथ हुई है, बिल्कुल कर्टन जैसे जो है वो नीचे की तरफ लटके हुए हैं। जहाँ कहीं भी मुझे थोड़ी-थोड़ी जगह मिली है मैंने इस प्लांट को जो है लगा दिया है। अगला पौधा इस लिस्ट का जो है वो है स्नेक प्लांट। और देखिए मैंने अभी आप लोगों को जो तीन पौधे जो हैं दिखाए, मतलब एक वांडरिंग जो मैंने आप लोगों को दिखाया, एक आपका बोट लिली दिखाया था, और जो अगला पौधा इस लिस्ट का है वो है जेट प्लांट। सॉरी, मेरे मुंह से जो है वो स्नेक प्लांट निकल गया था। तो ये जेट प्लांट जो है, देखिए तीनों पौधे जो छोटे पॉट के अंदर चलते हैं वो बिल्कुल छोटे से पॉट के अंदर जो है एक साथ लगे हुए हैं। और स्नेक प्लांट की बात करी जाए तो मेरा एक स्नेक प्लांट जो है यहाँ पर एक छोटे से गमले के अंदर है। और उसके बाद जो है, अच्छा ये काफ़ी ज़्यादा हार्डी भी होते हैं, कम पानी मिलने पर, चूँकि ये सकुलेंट वैरायटी को बिलोंग करते हैं तो कम पानी वगैरह मिलता है तभी ये ठीक ठाक बढ़िया ग्रो कर जाते हैं। इस लिस्ट का अगला पौधा जो है ये है आपका टर्टल वाइन। टर्टल वाइन भी देखिए बिल्कुल छोटे से बॉटल के अंदर मैंने जो है वो लगा रखा है। इसके अलावा यहाँ पर आपको हैंगिंग में दिख जाएगा, यहाँ पर आप लोगों को हैंगिंग में दिखेगा। इसकी हालत थोड़ी ख़राब है, इस बार हमारे यहाँ बारिश की हालत ख़राब है तो पौधों भी जो पौधे जो हैं वो भी बेचारे सफ़र कर रहे हैं, बिल्कुल सूखा सा पड़ा हुआ है यहाँ पर।
अगला पौधा जिसे आप छोटे छोटे गमलों के अंदर लगाकर बहुत ही खूबसूरत लुक अपने गार्डन को दे सकते हैं, बहुत ही खूब, बहुत ही बढ़िया ब्यूटीफाई कर सकते हैं अपने गार्डन को, वो है आपका सिंगोनियम। सिंगोनियम भी जो है वो छोटे से बड़े गमलों में सभी में खूब अच्छा चल जाता है। तो अगर आपके पास कहीं भी जगह हो तो आप अब इस पौधे को ज़रूर लगाइए। इस लिस्ट का अगला पौधा स्नेक प्लांट, मैंने नाम लिया था, गलत नहीं लिया था। इस लिस्ट का जो अगला पौधा है वो है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट भी छोटे से छोटे गमलों में चल जाता है और बहुत ही खूबसूरत लुक क्रिएट करता है। यहाँ पर देखिए, मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। देखिए, आपको अंदाज़ा होगा कि मतलब एक छोटे से पॉट के अंदर लगा हुआ पौधा जो है वो इतना लंबा हो जाएगा। बिल्कुल जो है वो तीन से चार इंच का पॉट है और इसके अंदर तीन से चार पप भी बना लिए हैं इसने और खूब बढ़िया ग्रोथ भी कर गया है। और इसकी जो डॉफ वाली वैरायटी आती है वो भी जो है छोटे से छोटे गमलों के अंदर चल जाती है। तो स्नेक प्लांट जो है इसको भी आप ज़रूर लगाइए। देखिए यहाँ पर हैंगिंग में लगा हुआ है। अगला पौधा जो है जिसको आप छोटे से छोटे गमलों में लगाकर अपने गार्डन को खूबसूरत ब्यूटीफाई लुक दे सकते हैं, वो है आपका ये पेंडानस का। देखिए छोटे छोटे गमलों में लगा है, लेकिन देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अभी बड़ा गमला मैं दूंगा, लेकिन फ़िलहाल अभी छोटे में काम चल रहा है तो इसी के अंदर रहने दूंगा। अगला पौधा जो है आपका ये है क्रिप्टेंथस का। क्रिप्टेंथस को भी आप छोटे से छोटे गमलों में लगाकर जो है अपने गार्डन को खूबसूरत लुक जो है वो दे सकते हैं। तो यहाँ पर है कुछ पौधे जिन्हें आप लगा सकते हैं। अगला पौधा जो है वो है रिबन ग्रास का। रिबन ग्रास को भी अगर आप छोटे से छोटे गमलों के अंदर लगाते हैं तो वहाँ पर भी ये खूब बढ़िया चलता है और बढ़िया लुक क्रिएट करता है। मेरे रिबन ग्रास में फ्लावर्स आ रहे हैं, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। और एक दो नहीं, ये तीन चार फ्लावर आ रहे हैं। और इसका एक पौधा मैंने उधर रखा है। ये आपका जो है, सॉरी, मैं अरेलिया का पौधा है, मैं नाम भूल जाता हूँ ऐसे वीडियो बनाते बनाते। बाकी जो है बहुत सारे ऐसे और भी पौधे हैं जिन्हें आप लगाकर छोटे से छोटे गमलों के अंदर अपने गार्डन को बहुत ही खूबसूरत और ब्यूटीफुल लुक दे सकते हैं। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।